दरअसल आरएसएस आरएसएस की बैठक चल रही है, समन्वय बैठक केरल में, और वहां बीजेपी आरएसएस के रिश्तों की बात हो, ये सबको लग रहा था कि होगी। लोकसभा चुनाव के दौरान संघ और भाजपा के बीच मनमुटाव की खबरें थी। अब बीजेपी और संघ दोनों की तरफ से मतभेद दूर करने की कोशिश की गई है। केरल के पलक्कड़ में कल से आरएसएस की बैठक शामिल है। कल, आज और कल, कल और चलेगी। संघ प्रमुख इसमें शामिल होते हैं, संघ से जुड़े हुए जितने संगठन हैं उन सबके प्रमुख वहां पर होते हैं और बीजेपी के अध्यक्ष jp nadda भी हैं। आ, मेरे पास सर एक मैसेज आया है इकोसिस्टम से। अवधेश जी समझे
हम्म
इकोसिस्टम से, अच्छा हाँ समझ गए, समझ जी।
समझे इकोसिस्टम से मैसेज आया है कि वहां क्या हुआ है। तो कहा गया है कि इस बैठक के अंदर नड्डा जी ने सफाई दी है अपने उस इंटरव्यू के बारे में जिसमें उन्होंने कहा था कि अब हमारा संगठन जो है वो आत्मनिर्भर हो गया, हमें संघ की जरूरत नहीं है, हम बहुत बड़ी पार्टी बन गए चुनाव से पहले। और संघ और बीजेपी के बीच कोऑर्डिनेशन बढ़ाने पर बात हुई है। पिछड़ों के बीच जाकर के कैसे उनके बीच काम करना है, इस पर जोर दिया गया है। और सेंसस होना चाहिए देश के अंदर, जनगणना होनी चाहिए जल्द से जल्द, ये बात संघ की तरफ से कही गई है फ्रॉम इकोसिस्टम।
नहीं, इकोसिस्टम के लोगों के पास ज्यादा सूचनाएं होती हैं। आरएसएस से पहले भी उनको सूचनाएं मिल जाती है कि हाँ वहाँ एजेंडा क्या है। बत्तीस संगठन वहां भाग ले रहे हैं, उसमें भारतीय जनता पार्टी भी एक संगठन है वहां की दृष्टि से। ये सामान्यतः ये संरचना लोगों की समझ में नहीं आती है, क्योंकि हम सब पत्रकार हैं, पॉलिटिक्स हमारे देश में हर चीज पर हावी है, सत्ता के पास ताकत है, इसलिए मान के चलते हैं कि वहां जो कुछ भी होगा वो तो बीजेपी शायद फोकस्ड ही होगा। बत्तीस संगठन है, सब अपने अपने वृत्त देते हैं, सब अपने ये कहना ठीक नहीं है, वो तो एक कोऑर्डिनेशन की बात होती है ना, बॉस किसी का
सबके बॉस सरसंघ चालक है ना।
आप आप बॉस के बजाय
कोई नहीं।
मैं सरल भाषा में बात कर रहा हूं, आम भाषा में
मैं एक बार
मार्गदर्शक मार्गदर्शक है,
बात कर रहा हूं।
आप संरक्षक कह लीजिए,
आप मार्गदर्शक कह लीजिए,
मार्गदर्शक है।
नहीं नहीं,
संरक्षक कह लीजिए,
संरक्षक कह लीजिए।
गाइड एंड फिलोसफर, जो जो सरसंघ चालक की
मार्गदर्शक कह लीजिए, हाँ संरक्षक मार्गदर्शक।
भाई लोग तो कह रहे हैं भाजपा भाजपा को डांट लगाई संघ ने।
भूमिका होती है। अच्छा सुनिए, जो संघ सरसंघ चालक के बारे में, इस परिवार के बारे में दो ही शब्द अंग्रेजी में प्रयोग होता है, गाइड एंड फिलोसफर, कि वो दर्शन भी देंगे, मार्गदर्शन देंगे, गाइड, यही दो शब्द है, इसी पर चीजें चलती हैं गाइड एंड फिलोसफर के रूप में। अब नड्डा जी वहां गए हैं तो वहां एक वातावरण तो वो है ही ना उनका, प्रांत प्रचारकों की बैठक में भी उनके उनके बयान पर चर्चा हुई थी, तो लेकिन वो वो बयान के लिए थोड़े ही है, उसके लिए तो बैठक हो चुकी है, उसके लिए तो यहां बैठक हो चुकी है। ये समन्वय साल भर पर, आप जानते हैं कि कि ये शताब, शताब्दी वर्ष आ रहा है, बांग्लादेश में हिंदुओं पर हमले हुए हैं, वो एक बहुत बड़ा इशू है, बांग्लादेश का परिवर्तन हिंदू है, बंगाल में जो घटना हुई है इस समय वो हमारे सामने बहुत बड़ा इशू है, उस पर बात करनी है। जो संघ ने पंच पंच जो है संकल्प तय किया है आगे, उसमें सारे संगठन पंच संकल्प के तहत कैसे जो है एकदम एक छोटी से छोटी बस्तियों तक पहुंचे, वहां तक कैसे जाएं, जो हिंदू समाज को जाति के नाम पर तोड़ने की लगातार कोशिश हो रही है, उस बीच हिंदू समाज की एकता कैसे बनी रहे और देश कैसे सशक्त हो, ये
हम्म सर ये सारे विषय सामाजिक के साथ साथ राजनीतिक भी है ना, पॉलिटिकल भी तो है।
है ना, बिल्कुल है, बिल्कुल है, राजनीतिक भी है, लेकिन उसको काम कैसे करना है, सब संगठन अपने लक्ष्य और अपने चरित्र के अनुरूप काम करेगा।
लेकिन इसमें ठीक है, इसमें देखिए, अगर नड्डा जी अगर वहाँ तीन दिन रुक रहे हैं, जब हरियाणा के अभी सूची जारी होना है, जम्मू-कश्मीर का चुनाव है, यहाँ एक राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में इतनी जिम्मेदारी उनके पास पहले से है, अगर तीन दिन नड्डा जी अगर वहां बैठ रहे हैं तो ये बहुत साधारण बात नहीं। जनरली जब राष्ट्रीय अध्यक्ष जाते हैं तो आखिरी दिन जाते हैं, जिस दिन समापन होता है उस दिन जाते हैं, उस दिन उनकी चर्चा होती है।
अच्छा।
तीन दिन राष्ट्रीय अध्यक्ष बैठे, तीन दिन संगठन महामंत्री तो तीन दिन बैठते हैं, सह संगठन महामंत्री वहां शिव प्रकाश जी तीन दिन बैठेंगे क्योंकि वो संघ से भेजे हुए हैं। अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष तीन दिन बैठ रहा है वहां पर तो ये कोई बहुत साधारण बात नहीं है कि तीन दिन राष्ट्रीय अध्यक्ष अपना सारा काम छोड़ के दिल्ली का, जब चुनाव की इतनी महत्वपूर्ण बैठकें दिल्ली के अंदर हो रही है, तो मुझे लग रहा है कि चर्चाएं बड़ी होंगी, एक सामान्य चर्चा नहीं होगी जो हमेशा से होती रही है। कई विषय होंगे जिस पर चर्चा होगी। अब, अब इतने दिनों बाद जब बैठक हो रही है तो मुझे लगता है कि नड्डा जी काफ़ी चीज़ों को बताएंगे भारतीय जनता पार्टी को कार्यशैली को लेके, कैसे अगले चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी बढ़ रही है, भारतीय जनता पार्टी के अंदर जिस तरीके से दूसरे दलों के नेताओं को तेजी से लाया जा रहा है, जिसपे संघ ने अपनी नाखुशी जाहिर की थी कई मामलों पे कि भाई अपने कार्यकर्ताओं को आके कब बढ़ाओगे आप, इसी तरह के दूसरे भ्रष्टाचारियों को पार्टी शामिल करोगे तो पार्टी का जो मूल चाल चरित्र और चेहरा, जिसमें mohan bhagwat जी सार्वजनिक रूप से कह चुके हैं कि इस तरीके से आप दूसरे दलों के नेताओं को लाओगे तो पार्टी का चेहरा कैसा होगा, तो मुझे लग रहा है ये एक भी शिकायत संघ की होगी, तो उस पर भी नड्डा जी पार्टी का पक्ष रखेंगे।
हम्म हम्म।
जम्मू-कश्मीर को लेकर संघ बड़ा इस बार क्यूरियस है कि जम्मू-कश्मीर भारतीय जनता पार्टी कैसी करेगी, तो वहाँ क्या रणनीति है वहाँ पर जम्मू-कश्मीर को लेके, तो इस चीज़ों पर चर्चाएं होंगी। और भारतीय जनता पार्टी के जो दूसरे संगठन, संघ के जो दूसरे संगठन है वहाँ पर, उनके साथ भारतीय भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी का समन्वय कैसा रहेगा, नहीं किया जाएगा ना सर, आखिरी दिन होगा, समापन दिन होगा, प्रचार प्रमुख पूरी
जी। इसका कोई ब्यौरा जारी नहीं किया जाता है क्या? किया जाता है, आखिरी दिन किया जाएगा। अच्छा, रोज का, डेली का नहीं।
प्रे, प्रेस प्रेस कॉन्फ्रेंस
जानकारी देंगे इसकी, लेकिन वो नॉर्मल रहती है, वही रहेंगे कि जो रहेगा अंदर जो बातें होती है वो सार्वजनिक नहीं होती।
एक बात इन्होंने ठीक कही कि वो बत्तीस संगठन वहां पर हैं और जो।
नहीं नहीं सुनिए, अच्छा। नहीं एक एक बात बोलिए। देखिए ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी फोकस वहां कोई भी चर्चा नहीं होगी।